Hello friends, welcome you all. आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेकर आ रहा हूँ, देखिए बात करने वाले हैं एक penny stock जो कि हम आपके लिए फिफ्टीन रुपीस के लेवल पे लेके आए। बट बहुत सारे लोगों के मन में क्वेश्चन होगा, ये क्या हुआ, ये तो उड़ने लग गया। और इस स्टॉक के माध्यम से हम बहुत बड़ी चीज यहाँ पे सीखने वाले हैं, क्योंकि इस स्टॉक ने हमारे स्टॉप लॉस को हिट किया था, वो भी मंथली की करेक्शन में। लेकिन फिर स्टॉप लॉस को हिट करने के बाद की जो अपॉर्चुनिटी थी वो कमाल की थी, क्योंकि मंथली का करेक्शन इन प्रोग्रेस और करेक्शन में जब रिजोल्यूशन में आप जल्दी एंट्री ले लेते हो तो इस तरीके के स्टॉप लॉस हिट होने के चांसेस होते हैं। बट हमेशा याद रखें, स्टॉप लॉस तो आपके, मैं कहूंगा, RISK को मैनेज करने के लिए आप लगाते हो, स्टॉप लॉस तो आपकी कैपिटल को सेव करने के लिए लगाते हो आप। तो अगर आपका स्टॉप लॉस हिट हो जाता है और स्टॉक आपकी डायरेक्शन सोची समझी प्लानिंग के अगेंस्ट जाता है तो आपको निकलना जरूर है, क्योंकि risk management is top priority. हमेशा याद रखें, एंट्री से पहले आपको यह पता होना चाहिए आप कितना RISK ले रहे हो, क्या RISK आपकी जो टेक्निकल RISK है वो आपके अफोर्डेबल ब्रैकेट के अंदर है या नहीं है। अगर नहीं है तो you can simply avoid the trade, avoid the investment और you can reduce your position size. अब ये स्टॉक भैया ये कौन सा स्टॉक है, कैसा है, क्या इसके बारे में पहले जानकारी हमें थी, सारी चीजों को समझेंगे। और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूंगा, अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर ले, जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। और प्राइस एक्शन प्रैक्टिस करें, सीखें, लर्निंग के साथ जब आप चलोगे तो ऐसी सिचुएशन कभी भी मैं कहूंगा आपके सामने जब आएंगी तो आपको दुख तकलीफ कुछ नहीं होगा, बल्कि इसको हैंडल आप करोगे। अब सीधे स्टॉक की तरफ लेके जाएंगे, जरा तसल्ली से देखना। ये स्टॉक कोई और नहीं, Dish TV India limited है। सबसे पहले Dish TV India लिमिटेड की जब हम बात करते हैं तो हमने काफी डिटेल में इसके बारे में चर्चा की थी। जुलाई ग्यारह यानी कि आज से दो महीने पहले हम स्टॉक को देख रहे थे। और क्यों देख रहे थे? मंथली करेक्शन के बेसिस पर हम स्टॉक को देख रहे थे। लेकिन आज हम इसके बारे में बहुत कुछ सीखने वाले हैं, बहुत कुछ जानने वाले हैं। इस वीडियो में हमने काफी डिटेल में चर्चा आपके बारे में, इस स्टॉक के बारे में की थी। आप इस वीडियो को देख सकते हो काफी डिटेल में। देखिए, penny stock की जब बारे में बात करते हैं तो ट्राइडेंट जैसा शेयर हम सात से आठ रुपए में ट्रैक किया, अक्स ऑप्टिफाइबर जैसे शेयर को बहुत जल्दी भाप गए, एच एफ सी एल जैसे शेयर को बहुत जल्दी पंद्रह सोलह रुपीस में भाप गए थे। लेकिन ये ये जो डिश टीवी पंद्रह रुपीस के लेवल से हमारे सामने आया। लेकिन इसके साथ आज बहुत बड़ी लर्निंग आपको डिश टीवी देने वाला है। वो क्या लर्निंग है, सबसे पहले देखिए।
अब आप देखो कि इस स्टॉक को जुलाई में आपके सामने लाने का कारण था मंथली का करेक्शन। समझ रहे हो आप? हमेशा इस चीज को याद रखें, कई बार चीजें आपके हिसाब से चलती हैं तो जरूर हैं, लेकिन वो थोड़ा सा टाइम ले सकती है, जैसे कि डिश टीवी ने यहाँ पे किया। हम इस टाइम पे एंटिसिपेट कर रहे थे कि भाई करेक्शन रिजॉल्व होने वाला है, लेकिन ये स्टॉक हमारी डायरेक्शन से थोड़ा अगेंस्ट ही गया। ऑल्दो मंथली का करेक्शन है, मंथली के हिसाब से आपको ज्यादा लगेगा नहीं, ये बड़ा वॉल्यूम, तीन महीने की करेक्शन और बड़ा धमाका। ये वीडियो मैं आपके लिए आज इसीलिए लेके आ रहा हूं क्योंकि एक बहुत बड़ी लर्निंग इस वीडियो के माध्यम से हम सीखने वाले हैं। तो ये मंथली की करेक्शन, तो अभी का जो एंटिसिपेटेड एरिया मैं कहूंगा थर्टी के एरिया, क्योंकि फिफ्टी ई एम ए मंथली के आसपास का जो है रेजिस्टेंस यहाँ पे मिल सकता है। बट आप देखिए अभी हमने कुछ टाइम पहले नेटवर्क एटीन का वीडियो क्रिएट किया था, वो भी मंथली के बेसिस पे क्रिएट किया था। तो ऐसी वीडियोस हम आपके लिए लेके आते हैं। और जो मेजर मकसद हमारा जुलाई में इस वीडियो को लाने का था कि यहाँ पे थोड़ा सा चीजें बदलती हुई दिख रही थी। मंथली तो काफी बड़ी करेक्शन है, लेकिन एक बहुत बड़ा टाइम फ्रेम है, लेकिन इसका मेन मकसद छोटे टाइम फ्रेम पे था। बट हुआ क्या, देखिए हुआ क्या उसके बारे में बात करते हैं। जब जुलाई सीरीज में हम आपके लिए वीडियो लेके आए थे तो ये कैंडल बनी थी और हमारा इंतजार था कि इस कैंडल का हाई क्रॉस हो, लेकिन क्या हुआ, हाई क्रॉस ही नहीं हुआ। अब आप कहोगे यार कैसी बातें कर रहे हो, हाई क्रॉस ही नहीं हुआ, बल्कि ऐसा लगा कि थोड़ा सा और करेक्शन यहाँ पे आ गई। ये हाई क्रॉस नहीं हुआ, करेक्शन आ गई और इस कैंडल के बाद आपको ये लगा होगा कि हाँ चीजें बदल रही हैं। अब आपको बहुत सारे लोगों ने अगर इस हाई क्रॉस से पहले एक एंटीसिपेटरी समझने वाली ट्रेड ले ली होगी कि हाँ थोड़ा सा टेस्ट लेते हैं और इस हाई क्रॉस के बाद हम यहाँ पे यहाँ पे थोड़ा सा वॉल्यूम में इंक्रीज करेंगे, थोड़ा सा पोजीशन साइज बढ़ाएंगे, लेकिन उनका हाई क्रॉस ही नहीं हुआ। और जिन्होंने ये स्टॉप लॉस यहाँ पे target किया होगा या इससे एक दो पॉइंट नीचे target किया होगा स्टॉप लॉस का, डेफिनेटली उनका स्टॉप लॉस हिट हुआ होगा। और अगर वो ये सोच रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे पंद्रह पॉइंट से मैं कहूंगा पंद्रह से लेके ट्वेल्व, दो से दो पॉइंट के आसपास का ये स्टॉप लॉस था, और ज्यादा से ज्यादा मान लो अगर मैं थाउजेंड शेयर यहाँ पे बाय करके चल रहा हूँ पंद्रह रुपीज के आसपास, तो मेरा दो से ढाई हजार का डेफिनेटली मुझे लॉस हुआ होगा। डेफिनेटली मैं कहूंगा अगर मैं इस एरिया में entry with stop loss of this twelve thirteen के अराउंड लगा रहा हूँ तो। अब आप कहोगे यार हाँ यार ये तो स्टॉप लॉस हिट हो गया। अब the important learning, देखिए ये स्टॉप लॉस आपका हिट हुआ, लेकिन मंथली की आपकी जो सोच है वो अभी तक इंटैक्ट है। आपको पता है ये करेक्शन थोड़ा सा और डाउन जा सकता है, बट ओवरऑल ये पॉजिटिविटी आप छोटे टाइम फ्रेम वाइज जाओगे, देखोगे कैसे पिक्चर क्लियर हो रही है, अभी देखेंगे और समझेंगे। लेकिन अगर यहाँ पे स्टॉप लॉस आपका हिट हो गया तो ऐसा नहीं कि नहीं नहीं थोड़ा रुकते हैं, ऐसा नहीं है। अब आप सोचोगे कि ये वापस आ गया, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, क्या पता ये नीचे चले जाता फिर, ऑल्दो चीजें थी, बट ये एरियाज बहुत सारे लोगों के स्टॉप लॉस को खाने के लिए लगा। बट अगर आप इसमें यहाँ पे ट्रैप पे फंस गए तो मैं कहूंगा स्टॉप लॉस हिट हो तो होने दो, क्योंकि वो आपकी बड़ी कैपिटल, देखिए किसी दिन वो भेड़िया वाला आया वाला आपने अगर चीजें सुनी है, वो कहानी सुनी है, तो किसी दिन जब बड़ा लॉस होने को होगा ना, और इस तरीके से आप रेगुलर अपने RISK मैनेजमेंट के बारे में इस तरीके से फ्लक्चुएशन रखोगे तो डेफिनेटली वो बड़ा लॉस, वो भेड़िया जिस दिन आएगा उस दिन आपको पता नहीं लगेगा। इसीलिए स्टॉप लॉसेस में हमेशा स्ट्रिक्ट रहना है। हो हिट हो रहा है तो होने दो मौका, अगर आपकी प्लानिंग जो है, जो आपकी सोच है वो बरकरार है उस स्टॉक में, तो आपको वो दोबारा अपॉर्चुनिटी देगी। तो ये इंपॉर्टेंट लर्निंग थी। साथ में मैं दोबारा अपॉर्चुनिटी की बात करूंगा। देखिए अब इस स्टॉक को हमने देखा और इसी टाइम पे हमने देखा था कि भाई ये अब जो है आपका एक, मैं कहूंगा weekly chart M A C D centre line से ऊपर आ चुका है, तो बहुत बढ़िया अपॉर्चुनिटी बनती हुई दिखेगी। अब मैं डेली टाइम फ्रेम पे आपको लेके जाऊंगा और आप इससे बहुत सारी चीजें सीखने वाले हो। ये देखिए, ये देख रहे हो अब आप, ये जब आपके लिए वीडियो आया था तो ये कैंडल बन चुकी थी, लेकिन इस कैंडल का जो ये हाई एरिया था ये क्रॉस हुआ ही नहीं। तो बहुत सारे लोगों को अगर उन्होंने यहाँ पे एंटिसिपेट करके थोड़ा सा टेस्ट एंट्री ले ली होगी तो डेफिनेटली मैं कहूंगा उनका स्टॉप लॉस यहाँ पे होगा और यहाँ पे होगा और टेस्ट एंट्री, आप कहोगे यार बात तो सही है, टेस्ट एंट्री तो ले ली थी लेकिन स्टॉप लॉस हिट हो गया, बहुत ही बढ़िया, कोई बात नहीं, पश्चाताप करने वाली बात नहीं है। ये काम जो आपने किया था आपकी कैपिटल को सेव करने के लिए किया था, और अगर आपका स्टॉप लॉस हिट भी हो गया तो डेफिनेटली आपका बहुत कम लॉस हुआ, बहुत कम मैं कहूंगा, आप कभी बड़े लॉस के अंदर नहीं जाओगे। Now coming on to, अगर अब मान लो आपने पोजीशन साइज इतना बड़ा रख दिया कि लॉस आपके जो है अफोर्डेबल एरिया से बाहर है, तो आपको बहुत बड़ा लॉस होगा। यही तो इंपॉर्टेंट लर्निंग है यहाँ पे देखिए। Now coming on to the two hundred S M A part, हमेशा याद रखें टू हंड्रेड एस एम ए का जो रोल होता है ना वो बहुत बड़ा रोल होता है। ये जब जब प्राइस इससे ऊपर होता है तो ये स्ट्रॉन्ग सपोर्ट का काम करता है, याद रखें, और प्राइस जब इससे नीचे होता है ये स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस का काम कर सकता है। तो इस चीज को, इसके बारे में काफी डिटेल वीडियो हमने क्रिएट कर रखी है मेंबरशिप वाली सीरीज में, काफी डिटेल वीडियो है, उसमें अलग अलग टाइम फ्रेम के हिसाब से हमने टू हंड्रेड एस एम ए को यहाँ पे दिखाया है कैसी सिचुएशन बन रही है, आप उसको देखिए, बहुत कुछ सीखने को मिलेगा आपको। साथ के साथ ये देखिए फोर्टी आर एस आई का सपोर्ट, ये एरिया देखिए, ये जंप और ये एरिया। लेकिन अगर आप तसल्ली से देखो इस कैंडल के बाद जितना भी फॉल हुआ, इस कैंडल के अलावा फॉल में कोई वॉल्यूम था ही नहीं, बल्कि यहाँ पे वॉल्यूम मतलब smart money is still active and what smart money did, it just took all the stop losses which were below this area, इस एरिया। तो ये क्या हो गया, ये stop hunting kind of situation. देखिए ये किसने करी, स्मार्ट मनी ने। Now coming on to the most important thing, now just see this is kind of Wyckoff spring. हमने वाइकॉफ एक्युमुलेशन के बारे में बहुत बात करी है, वाइकॉफ स्कीमेटिक्स आपको दिखाए हैं अलग अलग फ्लेवर के। So this is just as Wyckoff spring. भाई स्प्रिंग बनी है तो रिटेस्ट भी होगा, हुआ है रिटेस्ट, हुआ कि नहीं हुआ? हुआ है। कहां पे हुआ है? टू हंड्रेड एस एम ए। आप कहोगे वाओ। आर एस आई फोर्टी, आप कहोगे वाओ। बट इससे भी बहुत बड़ी बात देखिए, ये फ्लाइंग हाई मोमेंटम। देखिए एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट मैंने आपको हमेशा बताया है, always go for low risk, high momentum, high probability. ये तीन टर्मिनोलॉजी इनको लिख लीजिए, एक नोटबुक में लिख लीजिए, L R, low risk, high momentum, high probability. And where it is, here it is, here it is. You need to be in the super momentum area. और जो है ये बस अड्डे पे बस रुकनी चाहिए, समझ रहे हो इस बात को, बस अड्डे पे बस रुकनी चाहिए तभी सवार आप होगे। तो ये सिक्सटी से ऊपर क्या है भैया, ये आपका स्टॉप। और ये इस एरिया में आपको अभी मैं रिसेंट वीडियोस दिखाऊंगा ना तो आपको मजा आ जाएगा। वीडियोस नहीं मैं कहूंगा, चार्ट दिखाऊंगा। देखिए इसी पार्ट को जरा समझते हैं। देखिए रिसेंटली हमने यही चीज कहाँ कहाँ पे देखी, जेनटेक जरा देखिए भाई, बस स्टार्ट हुई, यहाँ पे रैली आई, रुकी, आपसे कहा आज जाओ भाई, ताऊ आज जा, बैठ जा रहे, देखिए। और उसके बाद देखिए कहाँ तक। अब आप कहोगे यार ये बस अड्डा कम, ये तो ये तो बस कम हवाई जहाज ज्यादा लग रहा है। देखिए कहाँ गया, ये तो चला नहीं उड़ लिया। आप देखोगे कहाँ से कहाँ। ऑल्दो हमने जेन टेक्नोलॉजीज के स्टॉक को बहुत जल्दी यानी कि जुलाई सीरीज में आपके लिए मंथली करेक्शन के बेसिस पर हम लेके आए थे और बहुत अप डाउन यहाँ पे देखने को मिले। स्टॉक बहुत देर तक एक प्राइस रेंज में ट्रेड हुआ और उसके बाद ये बड़ा धमाका है। बट do not worry, ये देखिए सुपर मोमेंटम कहाँ पे आए, तो ये पार्ट याद रखें हमेशा जब भी आपको ऐसी सिचुएशन मिले सुपर मोमेंटम एरिया में मौका मिल रहा है भाई, वॉल्यूम खत्म, वॉल्यूम जंप, वॉल्यूम वॉल्यूम, और क्या माला माल कर दिया सीधे पंद्रह रुपीज के लेवल से। और last time, now coming on to the important area, पिछली बार और इस बार का, पिछली बार भी हम इंतजार कर रहे थे कि कहीं ऊपर जाए, ये सिक्सटी को पार करे और सिक्सटी को पार करके यहाँ पे रेजिस्टेंस दे हमको, और अगर ये मिलेगा तो हमारा स्टॉप लॉस जो है वो नेग्लिजिबल हो जाएगा, बहुत ही कम हो जाएगा। लेकिन या इसको मंजूरी नहीं था, ये गया ही नहीं ऊपर, ये सिक्सटी को पार ही नहीं किया और मौका इसने नहीं दिया। लेकिन ये देखिए इस बार क्या दिया मौका और धमाका देखिए पंद्रह से इक्कीस। आपको ये ना ये मूव जो पैसों में कम लग रहा होगा, आप कहोगे छह पॉइंट सात पॉइंट का मूव है, जब आप इसको परसेंटेज वाइज देखोगे ना आप कहोगे वाह क्या मूव है। मैं सीधे पंद्रह से लेता हूं इस मूव को और अभी के हिसाब से देखिए कितना चालीस प्रतिशत, फोर्टी परसेंट का ये मूव अमेजिंग है कि नहीं है। तो इस वीडियो से लर्निंग निकालते हैं। बड़ी टाइम फ्रेम की करेक्शन, मंथली की करेक्शन को अंडरस्टैंड कर रहे हो, छोटा टाइम फ्रेम वीकली के बाद हम डेली पे गए, डेली पे हमने क्या देखा, आर एस आई को सिक्सटी से ऊपर आने दिया, ऊपर आने दिया, कहां आया, सुपर मोमेंटम एरिया में आ गया, ठीक है रुकने दो भाई, बस में सवार होना है तो रुकने दो, रुकेगा आराम से तसल्ली से, फिर वापस जाने की कोशिश करेगा तब सवार होंगे। नहीं आया तो कोई दिक्कत नहीं, अगर आप जल्दी यहाँ पे एंट्री कर लेंगे तो आपका स्टॉप लॉस यहाँ पे अवेलेबल है, तो तब तक टेस्ट एंट्री ले सकते हो, आपका स्टॉप लॉस कम होगा वहां पे और क्वांटिटी कम रख सकते हो, लेकिन कंफर्मेशन एंट्री, ये वाली एंट्री कंफर्मेशन होती है। यहाँ पे क्या होता है, सबसे अच्छी बात, RISK बहुत ही कम होता है। अभी रिसेंटली हमने आपके लिए एक वीडियो क्रिएट किया था ओलेक्ट्रा का, शायद आपने देखा भी होगा, इसी टाइम पे क्रिएट किया था एग्जैक्टली। ये देखो, समझ रहे हो इस बात को, किया था कि नहीं किया था? अगर नहीं किया था तो मैं डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दे दूंगा, आप उसको देखिए। कहाँ गया ये तीन सौ सोलह से चार सौ, आप कहोगे वाह यार ये तो अस्सी पॉइंट का मूव, कितने दिन, पांच छह दिन, क्योंकि पांच परसेंट का अपर सर्किट का ब्रेकर यहाँ पे लगा हुआ है, इसीलिए आप कहोगे मजा आ गया। देखिए मैं आपको फिर से रिपीट करूंगा, वीडियो थोड़ा लंबा हो रहा है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है भाई। स्टॉक मार्केट में सबसे बढ़िया चीज जो मुझे लगती है ना, वो पता है क्या लगती है, वो RISK मैनेजमेंट। आपकी मतलब आप फिफ्टी फिफ्टी परसेंट भी सही हो ना, तब भी आप प्रॉफिटेबल क्लोज करोगे अगर आप RISK मैनेजमेंट के साथ जा रहे हो। इवन मैं कहूंगा अगर आप थर्टी परसेंट भी आपका जो एक्यूरेसी है वो थर्टी परसेंट भी है, तब भी आप लॉस में नहीं जाओगे। आप कहोगे कैसी बातें कर रहे हो, तो यही तो इंपॉर्टेंट है RISK मैनेजमेंट। इसके बारे में भी हमने काफी डिटेल में RISK मैनेजमेंट के ऊपर काफी चर्चा कर रखी है एक वीडियो में, आप मेंबरशिप वाला वीडियो उसको भी देख सकते हो, क्योंकि risk management is the key here. ये मान के चलिए आप कुछ भी कर रहे हो यहाँ पे, आपको ये पता होना चाहिए कि आपका मैक्सिमम लॉस कितना है। और साथ में अगर आपने दो सौ एस एम ए वाला वीडियो नहीं देखा तो भाई देखिए उसको, दो सौ एस एम ए कैसे, जब प्राइस क्या होता है नीचे तो क्या काम करता है, रेजिस्टेंस, प्राइस ऊपर आ जाता है तो क्या काम करता है, सपोर्ट। वाओ, ये देखिए जरा, जब हमने बात करी थी, देखिए प्राइस कहाँ गया, bullish area, super momentum area, क्या दिया देखिए एरिया, ये ये बहुत इंपॉर्टेंट, ये देखिए, ये देख रहे हो पार्ट, ये सारी चीजें। इसीलिए आपको यही चीज मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा हूं कि हाई मोमेंटम, लो RISK और हाई प्रोबेबिलिटी एरिया में ही आपको ट्रेड लेनी है, इन्वेस्टमेंट करना है, तो जहां पे आपको अपॉर्चुनिटी बढ़िया मिलेगी वहां पे आपको रन अच्छा मिलेगा। वाइंड अप करता हूं इस वीडियो को, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और प्राइस एक्शन सीखते रहिए, और साथ में अपने तक मत रखिए यार, सिखाएं भी लोगों को, एजुकेशन को बांटिए जितना सिखा सकते हो, awareness, stock market, risk management, इसके बारे में जितने लोगों को आप अवेयर कर सकते हो। और हमेशा याद रखें, किसी को अगर आप स्टॉक मार्केट के बारे में आप टिप देना चाहते हो तो उसे एक बात कहना, understand the risk associated with the investment and the trade. ये बात जरूर पहले पहले यही बताना है कि क्या RISK मैनेजमेंट को समझना है। वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए। Thank you, thank you for watching the video.